हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम बात करेंगे एक नई स्कीम के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने बात करी थी लाडली बेटी स्कीम के बारे में। तो जो आप लोगों का एग्जाम है Social Welfare Department, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस यहाँ से बनेंगे, किस तरीके से बनेंगे उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। जो लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को आज लोहड़ी की हार्दिक शुभकामनाएं। जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं वो ये कोड यूज कर सकते हैं ताकि आपको 35% डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। फीमेल सुपरवाइजर का एक Complete Course भी हमारी ऐप पे अवेलेबल है, जिसपे अभी आप लोगों को लेक्चर्स जो है वो मिल रहे हैं और जल्दी ही हम वहाँ पे Topic Tests जो है वो शुरू करवाएंगे। एक बार इस सिलेबस के ऊपर हम नज़र डाल देते हैं। बहुत सारे बच्चे हमें एक रिक्वेस्ट करेंगे सर क्लासेस जो है वो लाइव होनी चाहिए। देखो लाइव क्लासेस में और रिकॉर्डेड जो है उसमें थोड़ा सा हम लोग फ़र्क लेके चलते हैं। रिकॉर्डेड में आप वन गो में अपने अकॉर्डिंगली चीज़ों को पढ़ सकते हो। जब आपको चीज़ पढ़नी है आप उसको उठा के फिर एक ही बार में आप पूरी के पूरे कंपोनेंट को ख़त्म कर सकते हैं। वहीं लाइव क्लास में क्या होता है ये कहीं ना कहीं टाइम कंज्यूमिंग ज़्यादा होती है और हर टाइम आप लोग लाइव क्लास को नहीं अटेंड कर पाओगे जितना वास्ट ये सिलेबस है उसके हिसाब से हम लोगों ने लेकिन ये चीज़ डिसाइड करी है बहुत जल्द हम लोग डाउट क्लियरिंग सेशन जो है वो लाइव क्लासेस की फॉर्म में ऐप पे ले आएंगे, जिसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इसके अलावा सब टॉपिक्स के जो हैं Topic Tests भी अब हमारी ऐप पे अपलोड होंगे। हम लोगों ने काफ़ी सारे कंपोनेंट जो हैं वो अपलोड कर रहे हैं, आप लोग उसको अपने अकॉर्डिंगली आप पढ़ सकते हो। फिर लाइव क्लासेस में उसके ऊपर एमसीक्यू सेशन मैं ऐप पे कंडक्ट करवाऊंगा। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं स्पेशलाइजेशन को, तो अभी तक जो है UNIT 1 चल रहा है, UNIT 2 की क्लास आपको आज सुबह मिल चुकी है। इसी के साथ ही यहाँ पे जो कंपोनेंट मैं डील कर रहा हूँ अभी आपके लिए वो है हमारा UNIT 6, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था लाडली बेटी स्कीम को। आज हम पढ़ेंगे State Marriage Assistant Assistance Scheme के बारे में। तो इसके MCQs मैं आप लोगों को बहुत जल्द ऐप पे प्रोवाइड करवा दूंगा। उसके बाद ये सारा सीक्वेंस हम इस तरीके से करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। लेकिन जो बच्चे भी हमारे साथ जुड़े हैं, देखो आपको बता दूं, बहुत सारे बच्चे हमें ऑफलाइन क्लासेस के लिए भी कह रहे हैं। तो देखो ऑफलाइन क्लासेस में जो बीस हज़ार रुपये दे के आप लोग चीज़ पढ़ोगे उससे कहीं गुना ज़्यादा बेटर चीज़ हम लोग आपको घर पे बैठे बैठे सात से आठ सौ रुपये में प्रोवाइड करवा रहे हैं, जिसमें आपको भी Topic Tests के बाद जो है कंप्लीट टेस्ट भी ऐप पे मिल जाएंगे, जिसमें आप अपना यूटी वाइज रैंक भी जो है वो चेक कर सकते हो। फरवरी एंडिंग तक या मिड तक हम लोगों का टारगेट है इसके सिलेबस को ख़त्म करने का। तो चलिए शुरू करते हैं अब आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। लेकिन पहली चीज़ क्या है यहाँ पे State Marriage Assistance Scheme को लेके, जब आपको इसके नाम से पता चल रहा है कि स्टेट जो है वो कहीं ना कहीं मैरिज में कुछ ना कुछ एक हेल्प करती है, कुछ सपोर्ट करती है। वो क्या करती है, क्या एलिजिबिलिटी है, कितने लोग इसको कर सकते हैं, ये जो स्कीम है कब से लॉन्च करी है, इसको रीस्ट्रक्चर कब करा गया है, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है। जो MCQs बन सकते हैं उसको मैं यहाँ पे आपको अलग से बताऊंगा। और लास्ट में हम लोग जो क्विक रिवीजन करते हैं उसके बाद आपको ये टॉपिक कभी भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके दिमाग में पूरे का पूरा छप जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को। सबसे पहली चीज, इंट्रोडक्शन को लेके कि State Marriage Assistance Scheme, जिसको एस एम ए एस से डिनोट किया जाता है बहुत सारी जगहों पे, ये है क्या। तो देखो मैं आपको बता दूं, जो State Marriage Assistance Scheme है ये 2015 में लॉन्च करी गई थी। स्पेसिफिक डेट है 2 दिसंबर 2015 में। इसको जो है रीस्ट्रक्चर करा गया था 2022 में। अब क्या ज़रूरत आन पड़ी थी वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब ये स्कीम है क्या? ये स्कीम है Social Welfare Department के द्वारा। अब Social Welfare Department जिसमें आप लोग तैयारी कर रहे हो जाने के लिए, वो स्कीम को जो है पूरी देखरेख करता है कि जो कोई भी गर्ल चाइल्ड इसके लिए एलिजिबल है उसको पचास हजार रुपये तक की एक फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है वो प्रोवाइड करवाई जाए। ये तो है इसके एक बेसिक इंट्रोडक्शन। अब इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ये पूरा प्रोसेस कैसे काम करता है, कौन कौन यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकता है, जो रीस्ट्रक्चर करी गई थी उसमें क्या क्या चेंजेस लाए गए थे, वो सब हम लोग यहाँ पे अब डिटेल में थोड़ा सा पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। जैसे कि मैंने आपको बताया, state, State Marriage Assistance Scheme जो है ये लॉन्च करी गई थी 2 दिसंबर 2015 के दिन जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के द्वारा। अब इस स्कीम को लॉन्च करा गया था, स्कीम बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही थी। फिर ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी जो इसको 2022 में रीस्ट्रक्चर करा गया। अगर आपसे कोई पूछेगा कि इस स्कीम का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, तो आप लोग यही सोचेंगे और आप लोग यही बोलेंगे कि सर इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि जो फाइनेंशियल बैकग्राउंड जिनका इतना स्ट्रांग नहीं है, जो पुअर फाइनेंशियल कंडीशन से आते हैं लोग, जो फैमिलीज आती हैं वापस से जो बेटी है वो उन पर बर्डन ना बने, तो उसके लिए ये रखी गई है कि पचास हज़ार रुपये मिल जाएंगे। तो देखो कहीं हद तक आपको बता दूं ये इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है ये स्कीम लॉन्च क्यों करी गई है, ताकि जो चाइल्ड मैरिजेस हैं उसको कहीं ना कहीं रोका जाए। अब कैसे आप लोग कहेंगे कि सर अभी तो आपने बात, बात करी कि पचास हजार रुपये मिलेंगे, लेकिन इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है, असिस्टेंस तो है ही है, लेकिन जो मेन पॉइंट आता है वो है चाइल्ड मैरिज को किस तरीके से यहाँ पे रोका जाए। अब क्या होगा यहाँ पे मेन चीजें, ये स्कीम जो है वो मेजर डिपेंड करती है अपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर। मैंने आपको बताया कि स्कीम कौन इंप्लीमेंट करता है, ये करता है हमारा Social Welfare Department, जहां पे आप लोग बहुत जल्द अगर इसी तरीके से मेहनत से करते रहोगे तो आप लोग सुपरवाइजर बन के आ जाओगे। अब Social Welfare Department करता है, मैंने आपको बताया मेन ऑब्जेक्टिव है to abolish the child marriage by providing support for the marriage to those families who are not able to conduct it due to the their poor financial condition.
अब कई लोग सोचेंगे कि सर पचास हज़ार रुपये में आज की डेट में अगर आप लोग बात करते हैं कि शादी करवाने की, ठीक है, तो पचास हज़ार रुपये में क्या होता है। देखो ये जो चीज़ें हैं ना कि आज की डेट में इन चीज़ों से क्या हो जाएगा, कितना फ़र्क पड़ेगा, ये आपको बता दूं, ये जो अमाउंट है ना ये कई लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है, जो वो बेसिक जो एक आ, शादी भी अफोर्ड नहीं कर सकते, उन लोगों के लिए स्कीम लॉन्च करी गई है। तो ये पचास हज़ार रुपये कई लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है। और आप लोग हो, मैं हूँ, या जो कोई भी है, एक जो वर्ड है ना यहाँ पे, अगर हम लोग इस वर्ड पे काम कर लेंगे ना तो 90% स्कीम्स की ना हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वो वर्ड क्या है? वो है काश। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने बच्चों की शादी में या किसी की शादी में बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस करते हैं। उनको जो देखते हैं, कुछ जो छोटे घर के लोग होते हैं वो सोचते हैं कि काश हमारी शादी में भी इस तरीके से चीज़ें हों, और वो जो काश है, फिर वो जो और थोड़े से फाइनेंशियली कम लोग होते हैं उनके दिमाग में भी आ जाता है कि काश हमारे बेटे की शादी में भी इस तरीके का पूरा अरेंजमेंट हो। और एक जो प्रथा चलती आती है ना कहीं ना कहीं कि घर लड़की वाले सारा अरेंजमेंट करेंगे, ये चीज़ें, ये चीज़ों का मेन रूट है जो सबसे जो मेन जो मेन अगर अगर मैं बात करूं सारी प्रॉब्लम्स की जड़ है तो वो यही चीज़ है। जो ये वर्ड है ना काश, कि काश मेरे पास ये होता, काश मैं आज ये कर रहा होता, काश मेरे पास वो होता, ये काश को आप पूरा कर सकते हो मेहनत के साथ, लेकिन आप सिर्फ अगर ये वर्ड के साथ जियोगे तो आप लोग कभी किसी चीज़ को पूरा नहीं कर पाओगे। ये आप लोगों के ऊपर एक बर्डन जो बनता है ना वो ये चीज़ का बनता है। तो अब आते हैं वापस से टॉपिक के ऊपर। ये टॉपिक के रिलेटेड नहीं था, लेकिन ये लाइफ में आपको बहुत हेल्प करेगा। इस वर्ड पे कंट्रोल करोगे, आपके पास जो चीज़ जितनी है उसमें अगर सेटिस्फाई हो जाओगे, आप लोग अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से जी पाओगे। अब बात करते हैं यहाँ पे ऑब्जेक्टिव के ऊपर। ऑब्जेक्टिव क्या कहता है? ऑब्जेक्टिव ये कहता है कि यहाँ पे चाइल्ड मैरिज को अबॉलिश करो और जो सपोर्ट है, सपोर्ट कितने अमाउंट का है, वो है पचास हज़ार रुपये का, वो उन फैमिलीज को दे दो जिनके पास जो एबल नहीं है आज की डेट में अपने पुअर फाइनेंशियल कंडीशंस की वजह से बच्चों की, अपनी बेटी की शादी करवाने के लिए, तो उनके लिए यहाँ पे ये मेन ऑब्जेक्टिव के साथ इस स्कीम को लेके आए थे। अब थोड़ी सी और स्कीम की बात करते हैं। यहाँ पे स्कीम को एक और नाम से जाना जाता है, वो है Jammu Kashmir state marriage assistance scheme for poor girls. अब यहाँ पे क्या है, गवर्नमेंट ने, मैंने आपको जैसे पहले बताया कि फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी नीडी पीपल्स को, ताकि वो बिना ज़्यादा सोचे समझे या बिना ज़्यादा बर्डन फील करे यहाँ पे जो एक्सपेंसेस हैं वो पे कर सकें। लाडली बेटी स्कीम में भी मैंने आपको एक चीज़ समझाई थी, मैं साथ साथ में आपको पुराने लेक्चर्स का भी थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा। लाडली बेटी स्कीम में भी क्या था कि जो फीमेल सेक्स रेशो है उसको किस तरीके से इम्प्रूव किया जाए, जो ये सोच है कि बर्डन है बेटी उसको ख़त्म किया जाए। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या कहा था, यहाँ पे गवर्नमेंट ने कहा था कि एक हज़ार रुपये हम लोग देंगे चौदह साल के लिए, जो एक आरडी की फॉर्म में होगा, यानी कि रिकरिंग डिपॉजिट की फॉर्म में होगा, जो कि ठीक चौदह साल एक महीने के बाद क्या बन जाएगी, फिक्स्ड डिपॉजिट या टर्म डिपॉजिट कितने टाइम के लिए, सात साल के लिए। तो ये जो है टोटल लाडली बेटी स्कीम में था कि बेटी को बर्डन ना माना जाए, वैसे ही यहाँ पे भी है कि जब उसकी शादी होगी स्कीम के तहत तो उस पे जो पचास हजार रुपये तक का एक खर्चा होगा वो गवर्नमेंट पे करेगी। अब ये किस तरीके से होगा, एलिजिबल कौन होते हैं, प्रोसीजर क्या रहता है, अब हम थोड़ा सा उस पर बात करेंगे। अब वीडियो इस लेक्चर में एक और पॉइंट है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जिस वर्ड पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रखा गया था लास्ट लेक्चर में भी, वो है डीबीटी स्कीम। अब डीबीटी की फुल फॉर्म याद रखने ना, हो सकता है कि आपको डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जाए कि डीबीटी होता क्या है। ये होता है डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर। मतलब पहले क्या होता था, पहले आप लोग किसी स्कीम में जाते तो आप लोगों को वहां पे उस डिपार्टमेंट से पैसे मिलते थे। अब ये स्कीम को हटा दिया गया है। अब मैक्सिमम स्कीम्स, फिर वो लाडली बेटी स्कीम हो जिसमें मैंने बताया था 21 साल की एज के बाद आपको अकाउंट में पैसे आ जाएंगे, या फिर अगर मैं बात करूं इस स्कीम को लेके तो ये जो पचास हजार होंगे, जो भी एलिजिबल गर्ल बेनिफिशियरीज होंगे। अब यहाँ पे जो ये वर्ड होता है ना, इसका एक बहुत रीजन है, इसके बहुत एक अलग अलग मायने हैं कि एलिजिबिलिटी क्या है इस पूरे की, और इस पे MCQs बनेंगे, इस पे MCQs पेपर में पूछे जाएंगे। अब अमाउंट अगर बहुत ईजी होगा तो अमाउंट पूछा जाएगा, अगर पेपर अच्छे लेवल का होगा तो उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे और जो रिस्ट्रक्चर करी गई है उस पर क्वेश्चंस बनेंगे। अब डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर का मतलब ये है कि ये जो अमाउंट होगी, अगर आप एलिजिबल हैं इस स्कीम के लिए, तो ये जो अमाउंट है ये आपके डायरेक्ट अकाउंट में आएगी। किसके? जो कि बेनिफिशियरी होगा। हम लोगों ने लाडली बेटी में देखा था, गवर्नमेंट जो स्कीम बनाती है उसके पीछे पूरा सोच समझ के बनाती है। जैसे लाडली बेटी में क्या था कि कोई नॉमिनेशन फैसिलिटी नहीं होगी, ट्रांसफर नहीं होगा, आप लोग प्री मेच्योर क्लोज नहीं करवा सकते, अगर कुछ मिसहैपनिंग हुई लड़की को तो वो पैसा सारा का सारा वापस चले जाएगा किसके पास, जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के पास। ये हमने लोगों ने लाडली बेटी स्कीम में पढ़ा था। वैसे ही इस स्कीम में क्या है, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर स्कीम है जिसमें पैसा जो है वो बेनिफिशियरी यानी कि उस लड़की के अकाउंट में ही आएगा। क्लियर है? इसके साथ अब बात करेंगे एलिजिबिलिटी को लेके, जो मैंने आपको कब बताया क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे। चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए जो है एक यहाँ पे ऑब्जेक्टिव ये भी है। अब यहाँ पे बात की जाए क्यों है, क्योंकि इसमें कौन एलिजिबल होगा। पहली कंडीशन क्या है कि गर्ल, जो गर्ल चाइल्ड होगा होगी वो 18 साल तो मिनिमम उसकी एज चाहिए, वो 18 इयर्स प्लस ही होनी चाहिए। ये आती है आपकी पहली कंडीशन कि 18 साल या उससे ज़्यादा की जो एज की लड़की है वो यहाँ पे एलिजिबल होनी चाहिए। और अब यहाँ पे एक और पॉइंट आता है। अब आपको बता दूं ये स्कीम 2015 में लॉन्च करी गई। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि 2022 में इसको रिस्ट्रक्चर करा। स्कीम में कोई ऐसा लूप होल था तभी इसको रिस्ट्रक्चर करने की जरूरत पड़ी। अब क्या था, अब देखो फाइनेंशियली वीक जो फैमिलीज थी वहां पे वो क्या करते थे, एक तो मान लो बच्चे जो थे उनके, ये जो बेटियां हैं उनको बेसिक स्कूलिंग जो है वो भी प्रोवाइड नहीं करवाई जाती थी, या फिर स्कूल गए एक दो साल गए फिर स्कूल से छोड़ दिया फिर वापस आ गए, या फिर फिर एक दो साल गए फिर बंद कर दिया, मिड डे मील, जो बहुत छोटी छोटी स्कीम्स चलाई जाती है ना, उन सबके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन होते हैं। अब यहाँ पे गवर्नमेंट ने देखा कि ठीक है, पैसे तो हम लोग दे रहे हैं, अठारह साल की एज अटेन कर रहे हैं, उसके बाद पचास हजार रुपये भी हम लोग यहाँ पे पे कर रहे हैं, लेकिन क्या यहाँ पे मेन ऑब्जेक्टिव पूरे हो रहे हैं? तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कुछ एक लूप होल था। अब क्या था कि वो था स्कूलिंग। बच्चों की जो ज़्यादातर इस स्कीम के लिए लड़कियां एनरोल करवा रही थी, उनको जो है वो या तो स्कूल ड्रॉप आउट थी या तो स्कूल कभी गई नहीं थी। अब यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या चीज़ करी, रिस्ट्रक्चरिंग यहाँ पे ये करी कि अब से यानी कि एक अप्रैल 2025 से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है 18 साल का वो तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन अगर अब आपको गवर्नमेंट की स्कीम में आपको एनरोल करना है तो आपको मिनिमम एट्थ पास होना पड़ेगा। अब यहाँ पे गवर्नमेंट ने ये जो रीस्ट्रक्चर मैं आपको कह रहा हूं ना बार बार, पहला कंडीशन उसमें अब यहाँ पे ये आई है। एट्थ पास कब से होगा? वो होगा आपका एक अप्रैल 2025 से। अब आप यहाँ पे एक सवाल आता है दिमाग में कि सर 2022 में किया तो ये तीन साल का टाइम भी क्यों दिया? एक अच्छा स्टेप है, एट्थ पास होना चाहिए सबको। तो ये तीन साल में तो ऐसा नहीं है कि कोई भी लड़की अगर आज सोलह सत्रह साल की है वो तीन साल में जाके अठारह साल की हो जाएगी, लेकिन एट्थ तो पास तब भी नहीं करेगी। तो ये जो तीन साल का टाइम है ये क्यों दिया? अगर आपके दिमाग में ये सवाल आया है तो ये बहुत एक अच्छा सवाल है, नहीं आया तो मैंने आपके दिमाग में ये सवाल जगा दिया है। अब यहाँ पे रीजन क्या है तीन साल का? अब तीन साल के लिए जो मेन टास्क होगा वो होगा अवेयरनेस का, कि यहाँ पे ये जो फैमिली है इस तक जो है ऑफिशियल्स जो है वो चीज़ पहुंचाएंगे कि भैया अगर कल को आपको पचास हजार रुपये चाहिए तो बेटियों को एट्थ पास करवाना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग इस स्कीम के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो जो अभी आज की डेट में जो छोटी छोटी बच्चियां हैं जो करना चाहती हैं लाइफ में कुछ, या फिर देखो होता क्या है, पचास हजार से आपको भी पता है मुझे भी पता है कि किसी का कुछ इतना ज्यादा नहीं बन पाता, लेकिन मान लो कल को इस स्कीम के तहत, इस रिस्ट्रक्चरिंग के तहत अगर कोई बच्चा स्कूल में जाता है, कोई लड़की स्कूल में जाती है, एट्थ पास करती है, पढ़ाई में उसका इंटरेस्ट ज़्यादा होता है, अगर और मेहनती वो होती है, कल को हो सकता है कि फीमेल सुपरवाइजर की पोस्ट पे वो भी लड़की इन फ्यूचर बैठी होगी और वो आने वाली जो लड़की होंगी उनको अवेयर कर पाएगी स्कीम को लेके। तो मेन ऑब्जेक्टिव हमेशा बहुत बड़ी पिक्चर होती है। अगर आप लोग वो पिक्चर समझ सकते हो तो आप लोग इस पोस्ट के लिए बने हो, तो आप लोग इस पे मेहनत करते चलो। यहाँ तक क्लियर है पूरा कंसेप्ट कि तीन साल का टाइम क्यों दिया?
और तीन साल का टाइम दिया ही दिया, तो मेन रीजन यहाँ पे ये नहीं था, मेन रीजन है अवेयरनेस का। अब थोड़ा और डिटेल में पढ़ते हैं, वापस आ जाओ यहाँ पे। एलिजिबिलिटी मैंने आपको बता दी क्या है, अठारह साल या ज्यादा, कि जो भी गर्ल बेनिफिशियरी है उनकी एज अठारह साल या ज्यादा होनी चाहिए अप्लाई करने के लिए। और मैंडेटरी करा जाएगा कि जितनी भी गर्ल बेनिफिशियरी हैं वो एट्थ पास हो। कब से? तो ये डेट याद रख लेना, एक अप्रैल 2025 से। क्लियर है यहाँ पे? और ये एमसीक्यू है और ये पेपर में आएगा। अगर पेपर में इस क्वेश्चन स्कीम से बना तो यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा, कंफर्म बनेगा। But in case a girl beneficiary school drop out, then those girls who are eligible to apply marriage assistance from the year 2022 to 2024. Clear है यहाँ तक? ये जो ईयर बात की जाती है ये हमेशा फाइनेंशियल ईयर की बात होती है, जो कि आपका मार्च में शुरू होता है और अप्रैल में खत्म होता है। यानी कि ये जो है ये आपका एक अप्रैल थर्टी फर्स्ट मार्च को ये खत्म हो जाएगा 2024 में। तो ये दो तीन साल का समय दिया गया था उन लोगों को कि वो एलिजिबल तो हैं, ऐसा नहीं है कि यार 2022 में हम रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं तो आज से ही ये खत्म हो जाएगा। आप लोग अप्लाई कर सकते हो, लेकिन इस पर्टिकुलर डेट के बाद आपको जो कंडीशंस हैं, जिसमें एक तो थी 18 साल प्लस और दूसरी जो है एट्थ पास, ये जोड़ दी जाएगी अगर आप लोग इस स्कीम में एनरोल करना चाहते हैं तो। इसके साथ तीसरी स्कीम, तीसरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रखा गया है वो ये है कि आपके पास एंटीओदय अन्य योजना या फिर प्रायोरिटी हाउस होल्ड जो है राशन कार्ड होने चाहिए। ये पी एच एच है, इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना। अब एंटीओदय अन्य योजना या फिर पी एच एच पे मैं डिटेल आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल आपको ये बता दूं यहाँ पे होता क्या है कि इस स्कीम में आप लोगों को जो है सब्सिडाइज रेट पे खाना मिलता है, बहुत ज़्यादा सब्सिडाइज रेट पे मिलता है। और फिजिकल प्रायोरिटी हाउस होल्ड में क्या होता है, आप लोग पाँच के जी तक ग्रेन जो है वो सब्सिडाइज रेट पे ले सकते हैं। तो आपके पास ये दो, इनमें से कोई राशन कार्ड भी होना चाहिए और वो फैमिलीज जिनके पास ये है वो इस स्कीम के लिए एलिजिबल है। तो अभी तक तीन कंडीशंस हम लोगों ने पढ़ी। पहली क्या पढ़ी, कौन एलिजिबल है, अठारह प्लस की तो आपकी एज होनी चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज क्या पढ़ी हमने, दूसरा पढ़ा कि सर 2024 तक यानी कि 31 मार्च 2025 तक तो ये स्कूलिंग वाला कोई इश्यू नहीं है, स्कूल गए हो ड्रॉप आउट हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इसके लिए एलिजिबल हो। लेकिन रिवाइज स्ट्रक्चर में क्या, रिवाइज जो रीस्ट्रक्चर करा गया था उसमें क्या आया था कि फर्स्ट अप्रैल 2025 के बाद से आप लोग जो हैं इसके लिए तभी एलिजिबल होंगे अगर आप लोगों ने एट्थ पास करी है तो।
तीसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा, आपके पास ये या फिर पीएचएच राशन कार्ड आपकी फैमिली के पास होने चाहिए, ठीक है। अब बहुत सारे सवाल मेरे दिल में तो आए, अब आपके दिल में आए नहीं आए उस पर बात करेंगे। अब दूसरी चीज हम लोगों ने जो पढ़ी है उसके ऊपर बात कर देते हैं। एक अप्रैल 2025, ये डेट सबसे इंपॉर्टेंट है इस पूरे लेक्चर में। इसके बाद से आप लोगों का जो एट्थ पास करना है वो मैंडेटरी कर दिया जाएगा अगर आपको इसके लिए अपने आप को रजिस्टर करवाना है तो। आप लोग इसके लिए ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और इसका एक पूरा प्रोसेस सब हम लोग डिस्कस करेंगे। ऑनलाइन आप जन सुगम पोर्टल पे जाके भी अप्लाई कर सकते हो। अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, अभी तक हम लोगों ने पढ़ी पहले तो इंट्रोडक्शन, ठीक है। क्या इंट्रोडक्शन में पढ़ी कि पचास हजार रुपये देती है गवर्नमेंट, किसको, जिन जो भी फाइनेंशियली थोड़े से वीक होंगे उनको, ठीक है। जो गर्ल्स जो शादी करना चाहती हैं उनको सपोर्ट करती है पचास हजार रुपये में। फिर हम लोगों ने पढ़ा क्या, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। फिर हम लोगों ने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या देखा कि एक तो अठारह साल की जो है एज होनी ही चाहिए। दूसरी चीज हम लोगों ने क्या पढ़ा, पहले क्या था, पहले स्कूलिंग का कोई कंसेप्ट नहीं था, स्कूल गए हो ड्रॉप आउट हो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो हमारी स्कीम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, कहीं ना कहीं इसको भी यहाँ पे एप्लीकेबल करने की बात करी गई है। और ये कहा गया है कि एक अप्रैल, मैं बार बार ये लाइन इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस पे क्वेश्चन बनने के चांसेस होते हैं कि आप लोग अगर एट्थ पास हो तो ही एलिजिबल हो, नहीं तो आपको नहीं किया जाएगा। अब ये अवेयरनेस क्यों होगी, कैसे होगी, किस तरीके से होगी, उस पर आएंगे। या फिर आपके पास ये राशन कार्ड अगर आपकी फैमिली के पास है तो आप लोग एलिजिबल हो। अब बात करते हैं प्रोसेस की। सर अब आपके दिमाग में आएगा कि सर ठीक है, मेरी शादी अगर मान लो आज की डेट में फिक्स हो जाती है कि ठीक है मेरी शादी डेढ़ दो महीने बाद है, या फिर मान लो मेरी शादी एक हफ्ते बाद है, तो अब क्या मैं सीधा जाऊंगा गवर्नमेंट के ऑफिस के पास, ठीक है सर मैं अठारह प्लस की हूँ, मैंने एट्थ पास करी है, मेरे पास ये सर्टिफिकेट है और एक हफ्ते में मेरी शादी है, मेरे अकाउंट में पचास हजार रुपये डाल देना। अगर ये केस होता है तो क्या होगा, क्या ये चीज होगी? तो ऐसा नहीं है। अब हम बात करेंगे प्रोसेस के ऊपर कि पूरा प्रोसेस क्या है। उससे पहले हम लोग बात करेंगे सबसे पहली चीज को लेके कि जो कोई भी लड़की अगर तीनों कंडीशंस उसके पास हैं दो हज़ार पच्चीस के बाद, अभी तो दो ही हैं, अगर आप एलिजिबल हो तो आप लोगों को एटलीस्ट मतलब एक महीना पहले शादी से, आप दो महीने तीन महीने चार महीने पहले चले जा सकते हो, लेकिन मिनिमम एक महीना पहले आपको शादी से पहले इस स्कीम के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप बोलो कि सर दस दिन के बाद शादी है तो अभी मेरे को पैसा मेरे अकाउंट में डाल देना, ऐसा नहीं होगा। आपको प्रॉपर अप्लाई करना है। डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए, पहला तो आ गया date of birth certificate, child marriage रोकने के लिए, जो प्रूफ करेगा कि आपकी एज अठारह है या नहीं। उसके बाद आपको दिखाना है अपना एंटीओदय अन्न योजना या फिर प्रायोरिटी हाउस होल्ड।
इसको पी एच एच कर देना, राशन कार्ड, जिससे आपको पता चलेगा कि आप लोग वाकई में फाइनेंशियली वीकर सेक्शन से हैं आपकी फैमिली या नहीं। तीसरा आधार कार्ड, केवाईसी डॉक्यूमेंट, हम लोगों ने उसमें भी पढ़ा था लाडली बेटी में भी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट 2025 से एप्लीकेबल होगा, अभी नहीं है। और तीसरा आपको प्रूफ देना है कि हाँ हमारी शादी है। ऐसे ही हम लोग पैसे लेने यहाँ पे एलिजिबिलिटी को जो है लेने नहीं आए हैं कि आपके पास आपको एक शादी का इनविटेशन कार्ड भी वहाँ पे देना होगा कि यहाँ पे हमारी शादी है, किसके साथ है, कौन सी जगह है, वो सब आपको उसमें देना पड़ेगा। ये डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पे चाहिए। अब हम बात करेंगे थोड़ी सी रिस्ट्रक्चर गाइडलाइंस को लेकर। देखो रिस्ट्रक्चर गाइडलाइंस यहाँ से पढ़ोगे तो आप लोगों को थोड़ी सी बोरिंग लगेगी, ये मैं पीडीएफ में आपको दे दूंगा, लेकिन मैं आपको इसको पढ़ाऊंगा अपने तरीके से जिससे आपको सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो चलो रिस्ट्रक्चर इस स्लाइड्स पे बाद में आते हैं, पहले मैं आपको सिंपल तरीके से यहाँ पे समझाता हूँ, जो हम लोग जिसके लिए थोड़े से चीज़ें ईजी कर देते हैं। अब मान लो होता क्या है, रिस्ट्रक्चर के लिए जो गाइडलाइंस आई हैं, और इसमें क्या चीज़ है, सबसे पहली सबसे पहली चीज़ क्या है, जिस भी लड़की की शादी है उसको क्या करना है, एक महीने पहले जाना है कहाँ पे, Social Welfare Department के पास। क्या लेके, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स। अब अपने सारे डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या होगा, सबसे पहले तो मैंने आपको बताया, एक तो आ गया आधार कार्ड, उसके बाद आ गया आपका birth certificate, date of birth certificate. तीसरे कंडीशन क्या आ जाती है यहाँ पे, तीसरी कंडीशन आ जाती है आपकी आ, कि आप लोग एट्थ पास वाली आएगी आपकी 2025 के बाद, ठीक है, वो अभी तक नहीं है, 2025 एक अप्रैल के बाद वो आ जाएगी। और यहाँ पे आपको ये सारे डॉक्यूमेंट जो है एंटी आपके पास आपको ये अपने राशन कार्ड भी लेके जाने हैं आप। और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आपको प्रूफ लेके जाना है कि हमारी शादी है। शादी से पहले तो प्रूफ क्या होगा आपका, वेडिंग कार्ड या फिर इनविटेशन कार्ड। आप Social Welfare Department में जाओगे, वहां पे जो डिस्ट्रिक्ट Social Welfare ऑफिसर होगा, जो आप लोग भी बहुत जल्द बन जाओगे, ठीक है, ये मैं बार बार इसीलिए कहना ताकि आपको हो, वो क्या करेगा वहां पे जो आ, वहां पे डिस्ट्रिक्ट आपका Social Welfare ऑफिसर होगा, वो इस चीज को क्या करेगा, वो फॉरवर्ड करेगा। वो फॉरवर्ड किसको करेंगे, सारी चीजें वेरीफाई करने के बाद जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं हर एक चीज जो है सबमिट की जाएगी यहाँ पे। उसके बाद वो डीसी जो होंगे आपके डेप्यूटी कमिश्नर जो होंगे, उनके पास चीजों को वेरीफाई किया जाएगा और वहां पे उनको भेजा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो पहली चीज है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिसका आपको ध्यान रखना है, वो क्या होगी, उसमें जो आपके डिस्ट्रिक्ट Social Welfare ऑफिसर्स होंगे, इनको क्या ध्यान में रखना है कि क्या आप लोगों ने कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस स्कीम जो है वो पहले अवेल तो नहीं करी, जिसमें स्पेसिफिकली नाम लिखा गया है लाडली बेटी स्कीम का।
अब यहाँ पे ये जो है ना, ये क्या चीज़ है ये भी पूछा जा सकता है। अब देखो क्या चीज़ है, आप लोग गए, अब मान लीजिए आप वही हमारी स्लाइड का वही छोटा से लड़की थी जिसको चौदह साल पहले क्या किया गया था, एनरोल करा गया था एफडी के लिए, आरडी के लिए, और उसके बाद आपको सात साल की एफडी भी बन गई, राउंड नियर अबाउट साढ़े छः लाख रुपए भी मिल गए। क्या आप लोग वापस पचास हजार रुपए लेने तो नहीं आए? अब ये चीज जो है ये सब वेरीफाई किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर के द्वारा कि आप लोग किसी और गवर्नमेंट की या फिर स्टेट की किसी भी ऐसी स्पॉन्सर स्कीम में ऑलरेडी अपने आप को रजिस्टर तो नहीं करवा चुके। अगर आप लोगों ने किसी में रजिस्टर करवाया है, आपकी फाइल यहीं से ही रिजेक्ट हो जाएगी, आप लोग आगे बढ़ेंगे ही नहीं। अगर मान लो डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर सब कुछ क्रॉस चेक करता है, उसके बाद वहां से ये निकलता है कि आप लोग किसी में भी रजिस्टर नहीं हो, आप लोगों ने कोई भी किसी भी तरीके की फाइनेंशियल हेल्प गवर्नमेंट से नहीं ली है, तो आपकी जो फाइल है वो फॉरवर्ड की जाएगी कहाँ पे, डेप्यूटी कमिश्नर के पास। ठीक है, अब यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं चीफ एजुकेशन ऑफिसर भी मैंने बनाया है। ये क्या करते हैं, ये एक सर्वे देते हैं कि कितनी ड्रॉप आउट गर्ल्स हैं जो स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं, या फिर कितनी ऐसी लड़कियां हैं जो कि फॉर्मल या इनफॉर्मल स्कूलिंग भी जिनको जो है वो नहीं मिल पाई। अब यहाँ पे मेन रीजन मैंने आपको क्या बताया था, अवेयरनेस का। 2025 का टाइम दिया है ना, 2025 का टाइम क्यों दिया है, ताकि अवेयरनेस फैलाई जाए। अब ये लोग क्या करेंगे, यहाँ से मेन टारगेट रहता है कि जो डेप्यूटी कमिश्नर्स हैं, ये रिवाइज जो रिस्ट्रक्चर्ड गाइडलाइंस आई हैं उसमें लिखा गया है जितने भी डेप्यूटी कमिश्नर्स हैं वो क्या करेंगे, एक सर्वे कंडक्ट करवाएंगे चीफ एजुकेशन ऑफिसर से के थ्रू, और वहां से क्या होगा कि जितने भी इनके पास डेटा है कि जितने भी आपके पीएचएच या एएवाई फैमिलीज हैं उनको मोटिवेट करें। अब मोटिवेट किस तरीके से करें कि वो अपनी जो बेटियां हैं उनको स्कूल में पढ़ाएं, और उनको मेन ये रखा गया है कि उन तक ये चीज़ पहुंचाएं कि अगर आपकी बेटियां एट्थ पास नहीं होंगी तो वो इस किसी भी फाइनेंशियल स्कीम में जिसमें पचास हज़ार रुपये आपको मिलते हैं वो नहीं मिलेंगे। ठीक है, तो ये काम दिया गया है डेप्यूटी कमिश्नर्स को कि वो इंश्योर करेंगे कि जितने भी स्कूल ड्रॉप आउट गर्ल्स हैं वो इसको अवेल करें अंडर स्कॉलरशिप स्कीम्स। तो यहाँ पे अब क्वेश्चन क्या बन सकता है, यहाँ पे ये आएगा कि किसके थ्रू ये सर्वे कंडक्ट करवाया जाएगा, कौन करवाएगा, ये चीजें आपको याद रखनी है। अब डेप्यूटी कमिश्नर, अब क्या होता है, मान लीजिए यहाँ पे जितनी भी कंडीशंस हैं, जो भी ये लड़की लेके आई थी, इनको जो ये बेनिफिशरी हैं, मान लो सब आप इनके सब कुछ जो डॉक्यूमेंट है वो वैलिड है, आधार कार्ड वैलिड है, डेट ऑफ बर्थ वैलिड है, राशन कार्ड वैलिड है, वेडिंग प्रूफ वैलिड है, किसी भी स्कीम में वो इनरोल नहीं है। अब डेप्यूटी कमिश्नर के पास ये फाइल जाती है। सारे सर्वे होने के बाद, हर एक चीज़ होने के बाद जो डेप्यूटी कमिश्नर है, अब मान लो अब ऑब्वियसली डीसी है या ऑफिस है, बहुत काम होता है, तो मान लो इनकी फाइल अब यहाँ पे किसी कॉर्नर में अगर पड़ी हुई होगी तो क्या होगा। तो अब यहाँ पे जो है ये जो चीज़ कही गई है इसको भी याद रखना, क्वेश्चन बनेगा। पहला क्वेश्चन तो मैंने आपको ये बताया था ना, ये बनेगा कि एक महीना पहले शादी से जाना है, लेकिन डीसी जो होंगे उनके पास जो टाइम होगा इस पूरी फाइल को जो है वापस सैंक्शन लिस्ट जो है इसको सबमिट करवाने का Social Welfare Department में, वो है फोर्टनाइटली, यानी कि दो हफ्ते का टाइम है, या फिर अगर हम बात करें तो वो चौदह दिन का टाइम। ऑप्शन में इन तीनों में से कोई ऑप्शन दिखेगा पेपर में तो उसको मार्क कर देना। और जितने भी डीसीज हैं उनको सबमिट करनी ही करनी है ये sanction list social welfare department में चौदह दिन के अंदर अंदर। और अगर ये सारी चीज़ें सही हैं तो ये डायरेक्ट जो बैंक ट्रांसफ़र आप लोग देख रहे हैं वो चौदह दिन के अंदर अंदर पचास हज़ार रुपये उस बेनिफिशरी के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा थ्रू डीबीटी मोड। और ये रिलीज कौन करेगा अमाउंट? ये करेगा आपका Social Welfare Department. क्लियर है यहाँ तक? इस पूरी स्लाइड में मैंने आपको सारा का सारा समझा दिया। अब लास्ट में क्विक रिवीजन नोट्स के ऊपर आते हैं, एक बार जल्दी से मैं आपको सारा समझा दूंगा और MCQs अब हम करेंगे इन दोनों के ऊपर। सबसे पहले अगर मैं बात करूं State Marriage Assistance Scheme को लेके, लॉन्च कब करी गई थी? तो ये लॉन्च करी गई थी दो दिसंबर दो हज़ार पंद्रह के दिन जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के द्वारा। Jammu Kashmir State Marriage Assistance Scheme for poor girl के नाम से भी जाना जाता है। दो हज़ार बाईस में इसको रिस्ट्रक्चर करा। रीजन मैंने आपको बता दिए क्या क्या रीजन थे। इंप्लीमेंट कौन करता है? वो करती है Social Welfare Department. जो बेनिफिशरी के अकाउंट में पैसा जाएगा वो कहाँ से जाएगा? फाइनल अप्रूवल के बाद, सब मिलने के बाद Social Welfare Department जो है डीबीटी के थ्रू अमाउंट में अकाउंट में पैसा डालती है। ऑब्जेक्टिव क्या था? चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए, तभी जो कंसेप्ट था अठारह साल प्लस का वो लाया गया था, और सपोर्ट करने के लिए उन लोगों को जिनकी फाइनेंशियल कंडीशंस इतनी स्ट्रांग नहीं है। सपोर्ट किस तरीके से होगा? पचास हजार रुपए का डीबीटी की फॉर्म में। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें, अठारह साल की एज या उससे ज़्यादा, दो हज़ार बाईस से दो हज़ार चौबीस तक जो है स्कूल ड्रॉप आउट गर्ल्स वो एलिजिबल हैं। ये जो ईयर है ये आपका फाइनेंशियल ईयर होते हैं, यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 तक ये एलिजिबल होंगी। उसके बाद जो स्कूल ड्रॉप आउट गर्ल्स हैं वो एलिजिबल नहीं होंगी अनटिल एंड अनलेस अगर आप लोग एट्थ पास नहीं हैं तो। आप लोगों के पास एंटी योजना, एंटी अन्न योजना या फिर प्रायोरिटी हाउस होल्ड जो है राशन कार्ड होने ज़रूरी हैं। और आप लोगों की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है कि आप लोगों ने किसी भी और स्कीम में इस अपने आप को कभी भी एनरोल नहीं करा है। स्पेशली नाम मेंशन किया गया था रिस्ट्रक्चर लिस्ट में, वो है लाडली बेटी स्कीम। और अगर आपको इसको लेना है तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ये भी है कि आपको एटलीस्ट एक महीने पहले जो है डिस्ट्रिक्ट Social Welfare Department में जाके अपने सभी प्रूफ्स के साथ इसको वहाँ पे सबमिट करवाना है, जिसमें आपका Aadhaar card, age proof, marriage proof या आपके राशन कार्ड जो है। उसके बाद एक्सेप्ट होता है तो वो पूरा सर्वे जो है वो district social welfare officer conduct करवाते हैं कि किसी और स्कीम में एनरोल तो नहीं है। फिर वो फाइल जाती है कहाँ पे, पूरे प्रोसेस के दौरान आप लोगों की फाइल जाएगी डीसी के पास। डीसी का काम है कि चीफ एजुकेशन ऑफिसर्स के थ्रू सर्वे करवाने का, ताकि मोटिवेट करा जा सके लोगों को कि अपने बच्चों को बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ एट्थ पास करवाने का, ताकि वो गवर्नमेंट की अगर कोई स्कीम लेना चाहते हैं तो वहां तक उसको पहुंचा सकें। अब डीसी जो है फाइनल सबमिट करता है अपना सैंक्शन डीएसडब्ल्यूओ को फोर्टनाइटली, यानी कि दो हफ्ते या चौदह दिन के अंदर अंदर उनको ये करना ही करना है। अगर लड़कियों के लिए ये रखा गया है कि आपको एक महीने पहले जाना है, अगर आपकी सारी कंडीशन सेटिस्फाइड करती हैं चीज़ों को, तो चौदह दिन के अंदर अंदर आपको आपके अकाउंट में पैसा जो है वो मिल जाएगा Social Welfare Department के थ्रू। और Social Welfare Department जो है वो डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर करता है गर्ल अकाउंट जो बेनिफिशरी होती है उसके अकाउंट में, और साथ ही साथ इसकी एक ऑनलाइन रिसिप्ट जो है वो भी अपलोड की जाती है। तो इन शॉर्ट अपने एंड से हम लोगों ने चीज़ें बता दी। अब ये रिस्ट्रक्चर गाइडलाइंस को आप एक बार रीड कर सकते हैं, ये मैं आपको पीडीएफ में दे दूंगा, बट यही सारी चीज़ें जो यहाँ पे मेंशन है वो मैंने आपको बता दी है कि लाडली बेटी स्कीम में आपको एनरोल नहीं होना चाहिए, या फिर किसी भी यूटीएस सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम में आपको एनरोल नहीं करना है, एक महीने पहले जाना है, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को लेके जाना है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। लेक्चर कैसा लगा कमेंट में लिख के ज़रूर बताना, और इसके MCQs जो होंगे वो हमारी ऐप पे अपलोड हो जाएंगे। उस पर हम लोग कोशिश करेंगे कि वो MCQs की क्लास लाइव ऐप पे लाइव चलाएं, ताकि जो बच्चे इसको पढ़ रहे हैं उनको एक आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से पूछा जा रहा है। बाकी हमारे दो स्कीम्स जो थी वो ख़त्म हो गई हैं। इस इस पर्टिकुलर सेक्शन में आप लोगों को मैंने कहा कि दस में से दस अगर आप लोग लेके आएंगे तो आप लोग लेके आएंगे, आपको नोट्स उठा के वापस कभी रीड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा। बाकी मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ, अभी के लिए दीजिए इजाज़त। और अगर आप लोग अभी भी इसमें करना चाहते हैं तो अगर आज करेंगे तो thirty percent thirty five percent discount आपको मिल जाएगा। तो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी see you soon, take care, good night.